हेलो इंडिया, प्यारे देशवासियों को मेरा अभिनंदन। मेरा नाम डॉक्टर पुनीत गोयल है और इंडिया के number one online education app Unacademy में आपका स्वागत है। मेरा YouTube channel A to Z का के ट्रिक्स के नाम से है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चन जो railway एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट मैं आपको बताता हूँ। शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज्य किया? कण्व वंश ने। तक्षशिला किस शैली की कला के लिए प्रसिद्ध था? गंगा गंधार कला की शैली के लिए। किस संग्रहालय में कुषाण कालीन मूर्तियां सबसे अधिक हैं? मथुरा संग्रहालय में। भारत में किसके द्वारा पहली बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया गया था? इंडो ग्रीक के द्वारा। किस वंश के शासकों ने सोने के सबसे अधिक सिक्के जारी किए थे? कुषाण वंश के शासकों ने। पुरुषपुर का दूसरा नाम क्या था? पेशावर। किसके अधीन सातवाहनों ने अधिकारियों के रूप में कार्य किया था? मौर्यों के अधीन। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे अधिक प्रभावशाली राज्य किसका रहा? सातवाहन का। नागार्जुन, अश्वघोष, वसुमित्र किसके समकालीन थे? कनिष्क के। गार्गी संहिता किसकी रचना है? कात्यायन की। किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? पेंग चाओ ने। कामसूत्र की रचना किसने की थी? वात्स्यायन ने। पक्की ईंटों का शुभारंभ किस काल में हुआ? कनिष्क के काल में। कनिष्क को शासन कब प्राप्त हुआ था? अठहत्तर ईस्वी सन में। कनिष्क किस जाति से संबंधित थे? चीन की यूची जनजाति से। सातवाहनों ने अपना शासन कहाँ शुरू किया था? महाराष्ट्र में। गार्गी संहिता क्या है? ज्योतिष ग्रंथ है। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलवाई? इंडो ग्रीक, बैक्टीरियन ग्रीक ने। कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? पुरुषपुर व मथुरा। सातवाहनों के समय किस धातु की मुद्रा सर्वाधिक थी? सीसे की। भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? नागार्जुन को। पुष्यमित्र किस धर्म का समर्थक था? ब्राह्मण धर्म का। कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुजला कडफिसेस ने। कौन सा कुषाण शासक जिसने बौद्ध धर्म अपना लिया था? कनिष्क। ये सारे क्वेश्चन आपको पोज करनी होगी वीडियो को और एक एक क्वेश्चन को लिखना होगा, तब जाके आप ये क्वेश्चन कर पाओगे। यहाँ मैंने सौ से ज़्यादा क्वेश्चन दिए हैं और मैं इसलिए तेजी से करा रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर हो जाए। किस प्रसिद्ध ग्रंथ को बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहते हैं? महाविभाषा शास्त्र को। खारवेल किस वंश का शासक था? चेदी वंश का। किस पुराण में उन्नीस सातवाहन शासकों के शासन की चर्चा है? वायु पुराण में। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? महायान का। प्राचीन भारत के महान व्याकरण विद्वान पतंजलि किसके समकालीन थे? पुष्यमित्र शुंग के। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किस काल में बनवाई गई थी? कुषाण के काल में बनवाई गई थी। किस सातवाहन सम्राट ने गोथ गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? हाल ने। कण्व वंश का संस्थापक कौन था? वासुदेव। सातवाहनों का समाज कैसा था? मात्र सत्तात्मक। कनिष्क के कुल का अंतिम शासक कौन था? वासुदेव। चरक किसके राजवैद्य थे? कनिष्क के। बेसनगर में स्थित गरुड़ स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? हेलियोडोर ने। कुषाण के काल में सबसे अधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ? वास्तुकला के क्षेत्र में हुआ। सातवाहनों की राजधानी किसे कहा गया? पटन को। ईसा पूर्व दूसरी सदी के राम में उत्तरी अफ़गानिस्तान में किसका शासन था? बैक्टीरिया का। सातवाहन आंध्र सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? सिमुक ने। कुषाण काल के दौरान मूर्ति कला की गांधार शैली किन शैलियों का मिश्रण थी? इंडो ग्रीक यानी भारतीय यूनानी शैली का। प्राचीन भारत में किसने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? कुषाण ने। अंतिम मौर्य सम्राट की हत्या किसने की? पुष्यमित्र ने। शुंग वंश की स्थापना किसने की? पुष्यमित्र शुंग ने। तक्षशिला वर्तमान में कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में। ये कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको दिए हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के हिसाब से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। टोटल 45 क्वेश्चन मैं आपको यहाँ दे रहा हूँ। एक बार और मैं आपको रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके दिमाग में सारे क्वेश्चन अच्छी तरह से बैठ जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोबारा से। किस वंश के शासकों ने सोने के सबसे अधिक सिक्के चलवाए थे? ये चलवाए थे कुषाण वंश के शासकों ने। शुंग वंश के शासक किस वंश ने भारत पर राज, राज किया? कण्व वंश ने। तक्षशिला किस शैली की कला के लिए प्रसिद्ध है? गांधार कला। किस संग्रहालय में कुषाण कालीन मूर्तियां सबसे अधिक है? मथुरा में। भारत में किसके द्वारा पहली बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया गया? इंडो ग्रीक के द्वारा। किस वंश के शासकों ने सोने के सिक्के चलवाए? कुषाण वंश। पुरुषपुर का दूसरा नाम क्या है? पेशावर, जो कि आजकल पाकिस्तान में है। किसके अधीन सातवाहनों ने आधिकारिक अधिकारियों के रूप में कार्य किया? मौर्यों के अधीन। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य किसका था? सातवाहन का। नागार्जुन, अश्वघोष, वसुमित्र किसके समकालीन थे? कनिष्क के। गार्गी संहिता की रचना किसने की थी? कात्यायन ने। पक्की ईंटों का स्वावलंबन किसके काल में हुआ? कनिष्क के काल में। कनिष्क को शासन कब प्राप्त हुआ था? अठहत्तर ईस्वी सन में। किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? पेंग चाओ ने। कामसूत्र की रचना किसने की थी? वात्स्यायन ने। कनिष्क किस जाति से संबंधित था? चीन की यूची जनजाति से। सातवाहनों ने अपना शासन कहाँ शुरू किया? महाराष्ट्र में। गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है। कनिष्क की राजधानी क्या थी? पुरुषपुर और मथुरा। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा किसने चलाई? इंडो ग्रीक ने। सातवाहनों के समय किस धातु की मुद्रा प्रचलित थी? सीसे की। भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? नागार्जुन को। पुष्यमित्र शुंग किस धर्म का समर्थक था? ब्राह्मण धर्म का। कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुजला कडफिसेस ने। कौन सा कुषाण शासक था जिसने बौद्ध धर्म अपना लिया था? कनिष्क ने। खारवेल किस वंश का शासक था? चेदी वंश का। किस प्रसिद्ध ग्रंथ को बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है? महाविभाषा शास्त्र को। किस पुराण में 19 सातवाहन शासकों के शासन की चर्चा हुई है? वायु पुराण में। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? महायान। हीनयान महायान दो शाखाएँ थी, तो ये महायान शाखा का अनुयायी था। भारत, प्राचीन भारत के महान व्याकरण विद्वान पतंजलि किसके समकालीन थे? पुष्यमित्र शुंग के। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किसके शासनकाल में बनवाई गई थी? कुषाण वंश के शासनकाल में बनवाई गई थी।
किस सातवाहन सम्राट ने गोथाई सप्तसई नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? हाल ने। कण्व वंश का संस्थापक कौन था? वासुदेव। इसे काणव वंश भी बोला जाता है। सातवाहनों का समाज कैसा था? मात्र सत्तात्मक। कनिष्क के कुल के अंतिम शासक कौन थे? वासुदेव। चरक किसके राजवैद्य थे? कनिष्क के। बेस नगर में स्थित गरुड़ स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? हेलियोडोर ने। सातवाहन या आंध्र सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? सिमुक ने। कुषाण काल के दौरान मूर्ति कला की गांधार शैली किन शैलियों में मिश्रण था? इंडो ग्रीक शैलियों का मिश्रण था। प्राचीन भारत में किसने नियमित रूप से सिक्के चलाए? कुषाण ने। अंतिम मौर्य सम्राट की हत्या किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने। शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने ही की थी। और तक्षशिला वर्तमान में कहाँ स्थित है? ये पाकिस्तान में स्थित है। ये कुछ क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं। मेरा profile name D R P U N I T G O E L के नाम से आपको मिल जाएगा अन अकेडमी पर। अन अकेडमी पर मेरी एक सुबह क्लास चलती है सात बजे करंट अफेयर्स की, जिसमें जितनी भी करंट अफेयर्स की घटनाएँ होती हैं वो सारी मैं आपको कराता हूँ करंट अफेयर्स। और आठ बजे मेरा चलता है एक स्पेशल हिंदी का टेट एग्ज़ाम के लिए। टेट एग्ज़ाम के लिए हिंदी हो गया, आपका सीडीपी हो गया, ये सब चीज़ें मैं आपको कराता हूँ। और दो बजे टू पी एम पर दोपहर में मेरा यूजीसी नेट का क्लास चलता है, जिसमें मैं आपकी पेपर फर्स्ट की प्रिपरेशन कराता हूँ। और शाम को सात बजे मेरी एक मैथ और रीजनिंग की स्पेशल क्लास चलती है, जिसमें या तो मैं मैथ कराता हूँ या रीजनिंग कराता हूँ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम के हिसाब से। तो ये मेरी क्लास ज़रूर अटैम्प्ट करें। और अगर आपने अभी तक प्लस कोर्स नहीं लिया तो ये वाला रेफरल कोड यूज़ करें, A to Z careers, C A R double E R S. A to Z careers का रेफरल कोड यूज़ करने पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। और मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर मुझे फॉलो करेंगे। Thank you very much for the day. तो प्यारे दोस्तों, छात्रों, मैंने आपको स्पेशल ट्रिक्स कराई हैं। मेरी N T U G C NET की क्लास ज़रूर देख लीजिए। और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल के बारे में भी बता देता हूँ। A2Z Careers के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है। अपना मोबाइल ऐप खोलिए यूट्यूब का, उसमें सर्च बॉक्स में डालिए A numeral two Z C A R double E R S, तुरंत मेरा यूट्यूब चैनल खुल जाएगा A2Z Careers. N T U G C NET की तैयारी के लिए ज़बरदस्त तैयारी आपको मैं कराता हूँ। जो ट्रिक मैं आपको कराऊंगा वो ट्रिक आपको कहीं नहीं मिलेंगी, केवल और केवल मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेंगी। कम्युनिटी बॉक्स में एक क्वेश्चन भी हम आपको रोजाना देते हैं, इस क्वेश्चन को भी ज़रूर आप सोल्व क्या करें, देखा करें किस तरह से ये क्वेश्चन हम आपसे पूछते हैं। Thank you very much for the day.
We'll meet tomorrow. और मेरा मोबाइल नंबर नोट कर लीजिएगा nine eight three seven two eight two three one eight. कोई भी समस्या होती है, अनअकैडमी का कोर्स लेने में समस्या होती है तो हमसे संपर्क कर लीजिए, we will help you out. और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की कोई भी बात आपको पूछनी हो तो आप हमसे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you very much for the day. We'll meet tomorrow. Till then bye. God bless you. Sayonara.